मन्य दग जी सदन में राष्ट को लेकर बाते हुए ये बाते हरान करने वाली है मैं मेरी बात रखने से पहले एक बात दोहराना चाहता हूँ और मैं कोट कर रहा हूँ ये जानकारी बेहत हैरत में डालने वाली है कि बंगाली, मराथे, गुजराती, तमील, आंद्र, उडिया, असमी, कंडर, मलियाली, सिंधी, पंजाबी, पठान, कश्मीरी, राजपूत, और हिंदुस्तानी बाशा भासी जनता से बसा हुआ विशाल मद्यभाग कैसे सेंकडो वर्सों से अपनी अलग पहचान बनाए हैं इसके बावजूद इन सबके गुंदोष कमोगोष एक से हैं इसकी जानकारी पुरानी परंपरा और अभीलेखों से मिलती हैं साथ ही इस पूरे दोरान वेश पस्ट रूप से ऐसे भार्किये बने रहे जिनकी राष्टिये विरासत एक ही थी और उनकी नैतिक और मानसिक विशेशताएं भी समान थी एक कोटेशन है अज्यक्ष महोद है हम भार्कियों की इस विशेशता को बताते हुए इस कोटेशन में दो शब्दों गौर करने वाले हैं राष्टिय विरासत और ये कोट पंडित नहरूजी का है ये बात कही थी नहरूजी ने और अपनी किताब भारत की खोज में है हमारी राष्टिय विरासत एक है हमारे नाइतिक और मानसिक विशेशताएं एक है क्या बिना राष्ट के ये संभव है इस सदन का ये कहकर भी अपमान किया गया कि हमारे समिधान में राष्ट शब्द नहीं आता सम्वेधान की प्रस्तावना में लिखा राष्ट पढ़ने में नाएं ये हो नहीं सकता है कॉंग्रेस ये अपमान क्यों कर रही है मैं इस पर बिस्तार अपने बात रखूँगा मान्य दग्जी राष्ट कोई सत्ता या सरकार की व्यवस्ता नहीं है मान्य दग्जी हमारे लिए राष्ट एक जीवित आत्मा है और इससे हजारों साल से देश्वासी जुड़े हुए हैं और जूजते रहे हैं हमारे हाँ विश्णु पुराण में कहां गया है ये किजी बाज़वाले ने नहीं लिखा है विश्णु पुराण में कहां गया है उत्रम यत समुदर्श्य हिमाद्रेश्चे विदक्षणम वर्सतत भारतम नाम भारती यत्रसंतती ही यानि समुद्र के उत्तर में और हिमाद्रे के दक्षिन में जो देश है उसे भारत कहते हैं तता उनकी संतानों को भारती कहते है विश्णु पुराण का इस लोग अगर कॉंग्रेस के लोगों को स्विकारिय नहीं है तो मैं एक और तोट इस्तिमाल करूंगा कुछ चीजों से आपको अलर्जी हो सकती है बैं कोड कह रहा हूँ एक च्छा आता है मगर इतिहास में विरल ही आता है जब हम पुराने से बाहर निकल कर नए यूग में कदम रखते हैं जब एक यूग समाप्त हो जाता है जब एक देश की लंबे समय से दबी हुई आत्मा मुक्त होती है ये भी नहरुजी के ही बोल है आखिर किस नेशन की बात नहरुजी कर रहे जी जी ये नहरुजी कह रहे है और मानिय देजी यहां तमील सेंटिमेंट को आग लगाने की भारिक कोशिष की गए राजनीती के लिए कॉझ्णी कि जो परमपरा अंग्रेजवसके विरासत में आई दित्ती है तोडो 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 और राज करो तोडो और राज करो बाटो और राज करो लेकिन मैं आज तमिल भाषा के महा कवी मान्य अद्य जी तमिल भाषा के महा कवी और स्वतंत्र सेनानी आदर्णिय सुब्रमन्य भारती ने जो लिखा था मैं यहां दोहराना चाहता हूँ तमिल भाषी लोग मुझे ख्षमा करे मेरे उच्चारों में कोई गल्ती होतो लेकिन मेरा आदर्णिय भावना में कोई कमी नहीं है सुब्रमन्य भारती जी ने कहा था मन्नुम इमय मले एंगल मले पन्नरुम उपनित नुलेंगल नुले पार मिशे एधोरू नुल इधु पोले पोन निलोर भारत नन्डे घल नाडे पोड रुवोम इकते इमक किले इडे इसका भावार्थ जो उपलब्द है वो इस तरह का है सुब्रमन्य भारती जी कहते हैं जो उन्होंने तमील भाषा में कहा है उसको मैं अनुवाथ जो भाव में जो पलब्द हुआ है मैं कह रहा हूँ सम्मानित जो सकल भिश्व में सम्मानित जो सकल भिश्व में महिमा जिन की बहुत रही है महिमा जिन की बहुत रही है अमर ग्रंट से वे सभी हमारे अमर ग्रंट वे सभी हमारे उपनी शदों का देश यही है सुप्रेमिन भारती कह रहे हैं गाएंगे यस हम सब इसका यह है स्वर्निम देश हमारा आगे कौन जगत में हमसे यह है भारत देश हमारा क्या है भारत देश हमारा यह सुप्रम्न भारती जी की कविता का भाव है